राइधानी शिमला के अतिहास से गेटी थेटर में संदूग बाय जिग्यासा द्वारा आर्ट इन क्राफ्ट प्रदर्शनी का आयोचन किया जा रहा है इस प्रदर्शनी का आयोचन 13 जनवरी से 17 जनवरी तक की अचारा है प्रदर्शनी में मुख्य आकर्शन कुलूवी पटी से तयार किये गए विभिन तरह के उतपाद है जिसमें कुशन कवर, बैग, श्रग, स्कारपेट शामिल है वहीं संदूग बाई जग्यासा की संस्थापक जग्यासा ने जानकारी देते हुए बता है कि दो साल पहले स्टार्ट अप के तौर पर उन्होंने ये कारे शुरू किया था इसका मुख्य उदेश हिमाचल की संस्कृती का सरक्षन और सवर्धन करना है क्योंकि आज के समय में लोग हिमाचली संस्कृती से दूर होते जा रहे हैं और उन्होंने एक प्रयास किया है उन्होंने बताए कि उनके साथ इस कारे में काफी सारे कारीगर जुड़े हैं और मुख्यता इसमें महिलाएं भी शामिल है जो अपनी आज जीवी का भी कमा रही है तो अगर हम उसको हमने सुचा कि अगर वही पट्टी को हम और चीजों पर डिस्प्ले करेंगे होम फिनिशिंग प्रॉड़क्ट पर या मल्टिपल एक्सेसरीज पर हमने अप डेखेंगे तो हमने बहुत चीजों पर उनको यूज करा हुआ है और इसलिए भी करा है क्योंकि ये आर्ट जो है ये फेडवे हो रहा था तो हमें लगा कि एक दने खतम हो जाएगा एक जनरेशन जो बना रही है ये उसके साथ ये खतम भी हो जाएगा उनकी नेक्स जनरेशन को नहीं जाएगा तो basically मैं एक अपना culture को promote भी कर रही हूँ और उसको preserve भी कर रही हूँ क्योंकि मुझे यही थे क्योंकि मैं भी हमाचली हूँ हमाचल से हूँ हंजी तो इसलिए ये एक idea start किया हमने फिर उसमें हमने add करते रहे हम चीजे हमने पहले home furnishing से add किया फिर उसके बाद हमने उसमें add करते गए तो अभी हमारे पास काफी ranges है products की तो आप एक बार देखेंगे अब जिसे यह है यह हमने इस यह है और हमने यहाँ पे products जो है यहाँ पे हमने cushion covers, table runner sets, throws, उसके बाद bags हैं different types के apparels पे भी थोड़ा बहुत है चीजे और इस तरीके से हमने यहाँ पे products रखे हैं सरकार की तरफ से अब हमारा यहाँ पे हमार्शल Emporium में counter है अगर आप वहाँ पे जाएंगे तो Indian Coffee House के साथ में ही हमार्शल Emporium है वहाँ पे हमारा नीचे बारे floor पे counter है तो एक step है अभी government के साथ जो हमने अभी करा है बागी मेरे साथ अलग-अलग कारिगर जुड़े होए हैं कोई यहाँ पे हैं कोई कुलू में हैं जो मेरे लिए पट्टी बना रहे हैं यहाँ पे हैं वो products ready कर रहे हैं हमने साही ladies को यह चीज सिखाई उनको रोजगार भी दे रहे हैं एक तरीके से employment भी है मैं खुद एक product designer हूँ तो मैंने यह चार साल का course किया है Paul Academy से स्कूल के बाद मैंने यह चार साल का course किया था उसके बाद मैंने कुछ time job भी करी है फिर मैंने एक अपना start-up करा है start जिसको two years हो गया